मेरी तृप्ति या मेरी खुशी किसी व्यक्ति, वस्तु या परिस्थिति पर आधारित नहीं रहेगी, ऐसा डिक्लेरेशन करो। तब देखो आपके हर कर्म में एक अलग इंटेंसिटी, एक अलग ही स्पार्क जुड़ता है। फिर डोमिनेट करने के लिए या अपना एग्जिस्टेंस प्रूव करने के कई बार हम रिस्पॉन्ड न करके रिएक्ट करते हैं। मैं कई बार डिस्कोर्सेस में कहता हूं, यदि हम इंटेलिजेंट हैं ना, तो don't try to prove your intelligence, sooner or later people will recognise. आप देखना, जो आपको मैच्योर्ड लोग दिखते हैं ना, वो अपने आप को प्रूव करने में नहीं पड़े रहते हैं। उनमें एक कोई आलोचना करता है, कोई प्रोवोक करता है, उत्तेजित करता है उनको, तो वो ज्यादा रिएक्ट नहीं करते। क्षमा, सहनशीलता नाम का गुण होता है, है ना। वो सहनशीलता के कारण अंदर से उस व्यक्ति के प्रति फिर ऑटोमेटिक करुणा आती है, यार क्या बोल रहा है यार, होता है कि नहीं होता ऐसा। क्षमा से क्या होता है, हाइटेंड अवेयरनेस क्रिएट होती है, होश क्रिएट होता है। और ना रिएक्शन से गुस्सा आता है, और गुस्सा एक बार चेतना को, मन को पकड़ ले तो मुक्ति तो बहुत दूर की बात है। यदि मोक्ष या मुक्ति चाहते हैं तो क्षमा, इस पर अभ्यास करें, सहनशीलता, तुरंत रिएक्शन न देके हैव पेशेंस एंड इंट्रोस्पेक्ट। मेरे ये वाक्य से, ये रिस्पॉन्स से वो चीजें आसान होगी, सुलझेगी या उलझेगी। और कईयों ने ये अभ्यास किया हुआ है। आप देखो इतने साल से रमते रमते ये अभ्यास बन चुका है, है ना। इसीलिए कहते हैं क्षमा वो मुक्ति की ओर की एक सीढ़ी है। जितना आप क्षमा के भाव में रहोगे, ये अमृत है, इससे पश्चाताप कम होता है, गलतियां होनी की संभावना न के बराबर हो जाती है और उतना हम सुखी रहने लगते हैं। पृथ्वी का नाम भी गुरुजी बता रहे थे क्षमा इसलिए, क्योंकि पृथ्वी के साथ हम चाहे कैसा भी व्यवहार करें, हम थूकते हैं, खोदते हैं, पॉल्यूट करते हैं पृथ्वी को, लेकिन हमेशा वो सहनशील होके माँ की तरह अनकंडीशनली हमें सब कुछ देती ही रहती है। खोद कर थक जाते तो पानी, धान, तेल और नीचे मिनरल्स, न जाने क्या-क्या देती रहती है, वो रिएक्ट नहीं करती। तो कहते हैं भगवत्ता को प्राप्त करने के लिए, मोक्ष का अनुभव करने के लिए क्षमा।
आपने एक बार गुरुजी को सुना होगा कई लोगों ने, गुरुजी ने एक बार भगवान की व्याख्या की थी। हाँ, भगवान यानी क्या? भ ग वा अ न। भ यानी भूमि, जो भूमि जैसा सहनशील है वो भगवान है। ग यानी गगन, जिसमें अनंतता है, हम्म, ऐसी पारदर्शिता है, वो भगवान है। वा यानी वायु, वायु जैसा सूक्ष्म है, वो सब जगह है, वो भगवान है। और अग्नि जैसी शुद्धता है, ऊर्ध्व गमन कर लेता है अपनी प्रेजेंस से, वो भगवान है। न न न बोलते तो अ बोलना ही पड़ता है, तभी अ यानी अपसु, जल तत्व। भगवान जो जल जैसा यानी फ्लेक्सिबल है, किसी भी पात्र में आप पानी को डालते हो तो वो पानी वो आकार धारण कर लेता है। तो सहजता यानी भगवान की व्याख्या करते हैं तो भूमि, भूमि से पृथ्वी, पृथ्वी यानी क्षमा का स्वरूप है। तो इसलिए जीवन में मोक्ष चाहिए, मुक्ति चाहिए, तो ये क्षमा को कल्टीवेट करे। दूसरा बताया आर्जव। आर्जव यानी सहजता, यानी यहाँ पर सहजता एक ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में है। आपने एडवांस कोर्स किया हो तो गुरुजी एक शब्द प्रयोग षट संपत्ति में करते हैं, उपरति। रति यानी आनंद, उपरति यानी हर कार्य रुचि से करना, आनंद से करना, और हर कार्य में से आनंद प्राप्त करना, ये एक संपत्ति है। इसका यहाँ वर्णन किया गुरुदेव ने। आर्जव यानी कोई भी काम प्रामाणिक ढंग से करना, दिल दिमाग दोनों इन्वेस्ट करके वो कार्य करना। गुरुजी कह रहे थे ना पूजा के एग्जाम्पल, कई बार लोग पूजा में बैठते हैं, जब से हम आर्ट ऑफ लिविंग में जुड़े तो उसके पहले ऐसा ही लगता था कि यार हम पूजा खाली बस एक सामाजिक परंपरा इसलिए करते थे। जब से आर्ट ऑफ लिविंग में आए और वो मंत्र स्नान का स्वाद चखा, तभी पूजा की असरकारकता क्या है वो पता चला। सच बताओ, वरना एक, एक फॉर्मेलिटी, एक ट्रेडिशन है, परंपरा है, इसलिए हम करते चले आ रहे थे। तो कोई भी काम जब दिल दिमाग से वो सिंसियरिटी, प्रामाणिकता, सहज होके करते हो ना, तो फिर बात बनने लगती है। आप खुद भी उसमें डूब जाते हो, आनंद, और आनंद की उपज ही मोक्ष का अनुभव देती है, ये कह रहे हैं। वरना गुरुजी ये भी कह रहे थे, क्यों सहज बनो, क्योंकि दिखाओ से आप थक जाओगे। अब देखना, कई बार शो ऑफ करना पड़ता है ना, बड़ा बोझिल लगता है। और ज्ञानी व्यक्ति को तो बाप रे बाप, वो ज्ञानी व्यक्ति दो मिनट भी शो ऑफ नहीं कर सकता।
आप देखना कई बार अति शिष्टाचार एटिकेट्स में हम इतना फंस जाते हैं और खुद स्ट्रेसफुल हो जाते हैं। हम्म? तो गुरुजी कह रहे हैं ये गुण है क्या? आर्जव, सहन, सहजता, सरलता, प्रामाणिकता, इसको लेके चलो। दिखावा क्यों मत करो? क्योंकि दिखावा से स्ट्रेसफुल और वो बंधन का अनुभव देता है। इसलिए आप देखना अपने आसपास किटी पार्टी का ग्रुप है, फ्रेंड सर्कल है, बिजनेस का ग्रुप है, आप देखना कई लोग इसी में बस लोग मेरी प्रशंसा करें, लोग मेरे बारे में अच्छी बातें करें, उसी में पूरा जीवन खपा देते हैं और उनके भीतर खोखलापन दिखता है भाई, दिखता है कि नहीं दिखता है, है ना? तो कहते हैं आर्जव भी मोक्ष मुक्ति की ओर की एक सीढ़ी है, सहज रहे, सरल रहे। और तीसरा दया। तो गुरुजी ने एक बहुत अच्छा सेंटेंस बोला, दया दिल का सूचक है। हाँ? भाई दया उसी व्यक्ति को आती है जिसमें दिल है, हृदय है, संवेदनशीलता है। जो कठोर हृदय का है उस, उसके मन में, उसकी चेतना में दया भाव कैसे हो सकता है? तो दिल है उसकी सूचना देता है दया का गुण। हम्म। आप देखना साधना के मार्ग पर चलते चलते हम औरों के प्रति भी सेंसिबल और सेंसिटिव हो चुके हैं। जब भी ऐसे पैंडेमिक की तरह कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज आती है तो हम सभी लोग सेवा में लग पड़ते हैं, लग पड़ते हैं कि नहीं? जो भी बन पड़ता है हमारे स्तर से हम करते ही है। शायद पहले ये एटीट्यूड आर्ट ऑफ लिविंग के पहले कम था या नहीं था, लेकिन जब से इस मार्ग पर चलने लगे तो एक स्वाद चखने लगे। जब भी हम औरों के प्रति संवेदनशील होते हैं, दयाभाव होता है, तो कहीं ना कहीं अंदर सूक्ष्म स्तर पर वो मोक्ष या मुक्ति का अनुभव देता है। इसीलिए ये मनुष्यत्व होने का एक सूचक भी है। आप देखो कई बार जैसे 2002 में भूकंप आया था गुजरात में, बहुत ज्यादा कैलेमिटीज हुई थी उस वक्त। तो गुरुजी ने एक बार उसका पॉजिटिव एंगल ये दिया था कि कई बार करुणा दया हमारे भीतर है, वो आत्मा के गुण है, श्रृंगार है, लेकिन कई बार ऐसी घटनाएँ वो गुण को स्वभावगत बनाती है, अभिव्यक्ति के रूप में लाती है। आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? हाँ?
भाई जैसे मैं चैतन्य स्वरूप हूँ, सुन लिया, पढ़ लिया, लेकिन वो अनुभव कभी कभार होता है। इसी तरह दया भाव, क्षमा भाव हमारे भीतर हैं, तो कोई घटना जब घटती है तो वो भाव भीतर से प्रकट होते हैं। अभी पैंडेमिक में कई लोगों ने मिशन बना दिया कि सेवा में जुटे, जो भी बन पड़ता है आप लगे हुए वो लोग अच्छी तरह, जो भी बन पड़ता है करते हैं। तो जब दया भाव होता है ना, तो कोई गुनहगार के प्रति या कोई गलत कार्य भी करता है तो गुस्सा नहीं आता। अगेन गुरुजी ने ये कहा, और गुस्से से चेतना मुक्त है तो मुक्ति का अनुभव स्वाभाविक है। हम्म, दया भी इसीलिए अमृत माना गया। तो क्षमा, आर्जव यानी सहजता, दया, और चौथा गुरुजी ने बताया संतोष। तो गुरुजी, मैं कई बार अभी मेरे रिसेंट फेसबुक सेशन ये कह रहा था, ये संतोष ये एक एटीट्यूड है जो डेवलप करना पड़ेगा। यदि हम ये मानते हैं कि बाहरी जगत में कोई व्यक्ति को पाके उसका साथ मिल जाए या कोई परिस्थितियों का निर्माण हो जाए या कुछ वस्तुएँ मैं इकट्ठा कर लूँगा तभी जीवन में संतोष आएगा, तो इससे बड़ी कोई अज्ञानता नहीं है। आप इतना भी इकट्ठा कर लोगे लेकिन वो सच्ची तृप्ति है ना एक एटीट्यूड से मिलती है। गुरुजी कहते हैं इसी क्षण आप संकल्प करो कि भाई मैं तृप्त रहूँगा, तृप्त रहूँगी। संतोष वो एक एटीट्यूड है कि बाहरी चीजों से कभी नहीं मिलता वो। ये संतोष कोई व्यक्ति, वस्तु, परिस्थिति को पाके टपकता नहीं है। और खुद नहीं चाहोगे ना तो कभी संतोष नहीं मिलेगा। कोई व्यक्ति, वस्तु, परिस्थिति आपको संतोष नहीं दे सकती। तो take a decision, take a sankalpa that I am contented, मैं तृप्त हूँ। एक संकल्प, एक डिसीजन ले लो इसी क्षण से। मेरी, मेरी तृप्ति या मेरी खुशी किसी व्यक्ति, वस्तु या परिस्थिति पर आधारित नहीं रहेगी, ऐसा डिक्लेरेशन करो। तब देखो आपके हर कर्म में एक अलग इंटेंसिटी, एक अलग ही स्पार्क जुड़ता है। फिर ये जो संतोष है, गुरुजी कहते हैं, जैसे मैंने कहा ये एटीट्यूड डेवलप करना पड़ेगा, उसके लिए धारणा करो, उसका नियम बनाओ तृप्त रहने का, या प्रयत्न करो, एक एटीट्यूड कल्टीवेट करना पड़ेगा। तो गुरुजी ने एक एग्जाम्पल दिया उसमें।
क्षमा, आर्जव, दया, संतोष, सत्य, ये अलग पाँच अलग अलग सीढ़ियाँ हैं, लेकिन एक तरह से देखें तो ये सारी चीजें एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। संतोष वो नियम का एक, जो पाँच नियम बताए उसका एक नियम है, पता है ना आप सभी को, है ना? एट लिम्स ऑफ योगा, योग के आठ अंग कौन कौन से? यम बोलिए, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहारा, धारणा, ध्यान और समाधि। ये एट लिम्स कहे, अंग कहे। अंग क्यों शब्द प्रयोग किया? ऐसा नहीं है कि पहला आप प्राप्त करोगे फिर दूसरा प्राप्त होगा फिर तीसरा प्राप्त होगा, ये स्टेप्स नहीं है, इसको अंग कहा, एट लिम्स ऑफ योगा। तो श्रेया जी जैसे डॉक्टर है मेरे सामने बैठी है, कई सारे डॉक्टर्स बैठे होंगे, तो मां की गर्भ में जब एक जीव डेवलप होता है ना, तो ऐसा नहीं होता पहले नाखून बनते फिर अंगूठा बनता है फिर लोअर थाइस बनती है एंकल के बाद फिर घुटना बनता है, ऐसा नहीं होता है। वो जीव जब शरीर रूप धारण करता है तो एक साथ सारे अंग डेवलप होते हैं। आप समझ रहे हो? तो ये अंग की उपाधि इसीलिए दी गई, योग के आठ अंग, यानी आप एक अंग को सिंसेरिटी के साथ जियोगे ना तो बाकी के साथ अपने आप चले आएँगे। तो एक एग्जाम्पल दिया कुर्स, कुर्सी का। आप कुर्सी का एक पहिया खींचते हो तो बाकी के तीन को अलग से खींचने की जरूरत नहीं है, वो तीनों अपने आप चले आते हैं साथ में। तो कोई भी एक पकड़ो, बाकी चीजें अपने आप कल्टीवेट होने लगेगी, वो एटीट्यूड में स्वभावगत होने लगेगी। ये गुरुजी का कहने का मर्म था। कई बार ऐसा भाषित होता है कि बाहर से मुझे कोई व्यक्ति संतोष दे रहा है, कोई परिस्थिति संतोष दे रही है, लेकिन वो क्षणिक होता है। धीरे-धीरे वही जो व्यक्ति वस्तु परिस्थिति संतोष देती है, धीरे-धीरे वही अतृप्त या संतोष में परिवर्तित हो जाती है। संतोष, संतोष को स्वभाव में टिकाना है, संतोष अंदर से आना चाहिए, गुरुजी ये कहते हैं। वो मुल्ला नसरुद्दीन की कहानी बताई, बारिश नहीं थी तो भी फरियाद, बारिश आई तो भी फरियाद, है ना। तो बाहरी ये एटीट्यूड आपको खुद कल्टीवेट करना पड़ेगा। तो ठान लो आज से, स्वभाव में ही संतोष आना चाहिए। और गुरुजी ने एक सुंदर एग्जाम्पल दिया छोटे बच्चे का, वो संक्षिप्त एग्जाम्पल था। एक छोटा बच्चा कभी जीत पकड़ता है, मुझे टॉफी चाहिए, खिलौना चाहिए, बहुत रोता है और शायद आप मैनेज नहीं भी कर पाते हो, थोड़ी देर में वो बच्चा वापस, वो उसका मन छूट जाता है, वो वापस खेलने लगता है, मुस्कुराने लगता है, जो चीजें होती है उसी से। तो संतोष हमारा स्वभाव है ही, बस उसको कल्टीवेट करता, करना है, नर्चर करना है, उसको पोषित करना है। पोषित कैसे? तो एक इंटेंशन के साथ, एक संकल्प ले लिया तो वो चीज जीवन में फिर अपने आप घटने लगती है। What do you say Rashmi ji? हम्म, तो ये बात है। क्षमा, आर्जव, दया, संतोष और अंत में बताया सत्य। सत्य भी अमृत जैसा माना गया। तो सत्य वो है जो भूत, वर्तमान और भविष्य, ये काल से अबाधित है, त्रिकाल से अबाधित है, उसी को सत्य कहते हैं। उसमें गुरुजी ने एक भजन की व्याख्या भी की। भजन, भज का अर्थ ही होता है बांटना। किसको बांटना? अपने आप को। किसके द्वारा? नाद के द्वारा। तो जब एक छोटे से नाद का उच्चारण हम करते हैं सत्संग में, सारे मन से जब वही नाद भाव से निकलता है तो छोटा मन डिसॉल्व होके विराट मन के साथ जुड़, जुड़ जाता है और तब ईश्वर की अनुभूति भीतर होने लगती है। गुरुजी ने ये सेंटेंस बोला था, ईश्वर का गुण हम में उतरने लगता है। उतरने लगता है ये कहना भी उचित नहीं है, गुरुजी कहते हैं प्रकट होने लगता है, है ना। हम कहते हैं कई बार प्राकट्य महोत्सव, प्राकट्य महोत्सव यानी वो था, हिडन था, वो अभिव्यक्त हुआ। ये शब्द को समझिए आप। तो जब सत्संग करते हैं ना, तो ईश्वरीय तत्व है हमारे भीतर, वो प्राकट्य उसका होता है, उसका प्रकटीकरण होता है। तभी जीवन में सत्य का अनुभव होने लगता है। तो गुरुजी ये कहते हैं, समय से जो अबाधित है वही सत्य है। समय का जिस पर असर नहीं है उसी को सत्य कहते हैं। तो एक एग्जाम्पल भी दिया, वो टेबल के ऊपर एप्पल पड़ा था, एक जना आया तो था, दूसरा नहीं था, तीसरा आया था। तो अब कैसे भाई इसको ये सही गलत में कैसे बांटोगे? कहने का मतलब गुरु जी कहते हैं एक साधक के मन में या संत या सदगुरु की वाणी में इतनी शक्ति होती है, वो झूठ को भी सच कर देता है। क्योंकि कोई भी जो साधक है या सतगुरु है ना, उसके शब्दों के साथ वो अर्थ फलित होता हुआ लगता है। आप में से भी कई लोगों के साथ बार-बार ये अनुभव होता है कि आप किसी को कुछ बोलते हो, वो होने लगता है उस व्यक्ति के साथ। सच बताओ, हाँ? होने लगता है वो। इसी को ही तो आशीर्वाद कहते हैं। गुरुजी कहते हैं आशीर्वाद यानी क्या, जो आप कहते हो वो होने लगता है। इसीलिए कहते हैं कि एक साधक को किसी के बारे में नकारात्मक नहीं सोचना चाहिए, किसी को श्राप नहीं देना चाहिए, क्योंकि साधक साधना के बल पर उसकी वाणी में बहुत ताकत आ जाती है, तो वो घटना भी घटने लगती है। इसलिए मंगल कामना करो, शुभ कामना करो।
और गुरुजी ने एक सुंदर बात बताई कि ये जो संसार है ये सत्य नहीं है, क्योंकि यह हर चीज परमानेंट नहीं है। पेड़ रहते हैं कुछ समय फिर डिसॉल्व हो जाते हैं। आप देखना संसार में हर चीज हमेशा के लिए टिकती नहीं है, इसलिए ये सत्य नहीं है। आप देखो, ये डॉक्टर को पूछोगे तो our body is changing every moment, isn't it? शरीर हर क्षण बदल रहा है, नए कोश, नए मज्जा तंतु, नया खून, हर क्षण काफी कुछ चेंजेस बॉडी में हो रहे हैं। रैशेस होते हैं तो पांच छह दिन में नई स्किन आ जाती है, वो रैशेस चले जाते हैं। पेट की लाइनिंग्स भी कुछ महीनों में बदल जाती है। हमारे भीतर जो विचार है वो भी क्या होते रहते, बोलो तो, एक सरीखे रहते हैं क्या? बदलते रहते हैं। हमारे अंदर फीलिंग्स भी एक सरीखी नहीं रहती। उस व्यक्ति के प्रति गुस्सा भी आता है, उसी व्यक्ति के प्रति करुणा भी आती है, उसके प्रति कुछ अलग भाव भी उठते हैं वापस। आप देखो, शरीर बदल रहा है, विचार बदल रहे हैं, भावनाएं बदल रही है, हमारी पसंद नापसंद भी समय के साथ क्या होती है बताओ तो मुझे, बदल जाती। आप दस साल पहले की लाइक डिसलाइक का लिस्ट जरा चेक करना और आज चेक करना, आप चौंक जाओगे, अरे कितना बदलाव आ गया मेरे में। और आने वाले पांच साल में मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपकी पसंद नापसंद में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। और हमारी विचारधारा भी समय के साथ क्या होती है, बदल जाती है। यानी शरीर से लेकर भीतर तक आंतरिक जगत में भी सब कुछ बदल रहा है और बाहर संसार में भी सब कुछ बदल रहा है। मैं कई बार कहता हूं, ब्रेकिंग न्यूज भी ब्रेकिंग नहीं लगते, क्योंकि इतनी घटनाएं नहीं घटने लगती हैं कि हम भूल जाते हैं। लोग बदल रहे हैं, देखते देखते दस साल में जमाना बदल गया। हम कई बार चालीस पचास का आयु के बीच वाले ये कहते हैं हमारा जमाना था, जैसे हम सौ साल के हो गए। कहने का मतलब हमने देखा समय को बदलते हुए। तो ये संसार में नित्य बदलाव होते रहते हैं, इसीलिए उसको माया कहा। संसार सत्य नहीं है। क्यों? एवरीथिंग इज चेंजिंग. और गुरुजी ने आज एक सीक्रेट बात कही, कई बार आपने सुनी होगी कि हम पांच तत्वों से बने हैं। वो तत्वों को गहराई से जान लो। आप देखो हमारे अंदर भी ये पूरा जो सृष्टि है वो पांच तत्वों से बना है, पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व और आकाश तत्व। और हमारे भीतर भी ये पांचों तत्व, पांच तत्व से ही शरीर बना है। हड्डी और मांस के रूप में शरीर है भी, पृथ्वी तत्व के रूप में।
वायु हमारे भीतर बहुत सारे हैं, काफी सारे फ्लूइड्स हैं हमारे भीतर जल तत्व के रूप में, अग्नि तत्व के रूप में हमारे भीतर बहुत अग्नि भी है, तभी तो हम, मैं कहता हूं पचा सकते हैं खाने को। यदि अग्नि तत्व नहीं होता तो आप खाना भी नहीं पचा सकते थे। हाँ, कभी गुस्सा हो जाते तो अंदर कुछ हॉट महसूस होता है, हाँ, कुछ टेम्परेचर बढ़ता है, अग्नि तत्व तो है वो। और आकाश तत्व का तो अनुभव हमने एडवांस कोर्स में करती है, सब कुछ पोल और खाली है। तो ये पंच महाभूत से पूरा संसार बना है, शरीर भी उसी से बना है। लेकिन यहाँ पर गुरुजी कह सत्य, ये पाँचवें जो टॉपिक की बात हो रही है उसमें गुरुजी ये कह रहे हैं, मैं कई बार डिफाइन करता हूँ, मेरे सामने देखिए, this body is mine but I am not the body. शरीर मेरा है लेकिन मैं शरीर नहीं हूँ। आप समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? This mind is mine but I am not only the mind. This breath is mine but I am not the breath. आप देखो ना, कई बार आप बात बात में क्या बोल, यार आज मेरा शरीर बहुत दर्द कर रहा है। भाई मेरा शरीर दर्द कर रहा है, यानी मैं और शरीर अलग हो गए, तभी तो आप अपने बॉडी को सुनकर या एहसास करके बोलते हो कि शरीर में दर्द है, यार आज मेरा मन बड़ा डिस्टर्ब है। यदि मन के साथ आप एक एकात्मता पा लेते तो मन डिस्टर्ब है वो पता कैसे चलता? तो कोई एक तत्व तो है जो अलग करके बोलता है कि मेरा मन डिस्टर्ब है। आज पता नहीं यार मेरी बुद्धि यार किस तरह काम कर गई और मैंने ये डिसीजन ले लिया। तो उस समय बुद्धि से अलग तो पाते हो, तभी तो उसको समझ पाते हो। यार मेरे ईगो की वजह से आज इश्यू हो गया ऑफिस में, तो मैं ईगो भी नहीं हूँ। Ego is mine but I am not the ego. ये जो साक्षी भाव जीवन में जितना पनपेगा ना, उस साक्षी भाव पनपते ही मन छूटने लगता है छोटी-छोटी घटनाओं से, पीड़ाओं से, बाधाओं से, विचारों से, और हम मुक्ति के मार्ग पर अग्रसर होने लगते हैं। ये गुरुजी कह रहे हैं। तो गुरुजी ने एक एग्जाम्पल दिया, भाई आए तब कितने किलो के थे? 4 किलो के थे। अब आज देखो कितना वजन है, किसी का 80 होगा, 60 होगा। तो ये 4 के बाद जो भी बढ़ा वो वजन कहाँ से प्राप्त किया? अन्न से। जो सब्जियाँ बाजार में थी, दुकान में थी, दूसरे दिन किचन में आती, तीसरा दिन हमारी सब्जी बन, वो सब्जी से शरीर बन जाता है। तो गुरुजी कह रहे थे अन्न से ही तन बनता है और तन से ही मन बनता है। कहते हैं ना, जैसा अन्न वैसा मन। हम कई बार मन को ही मैं मान लेते हैं, नहीं, मन तुम्हारा एक अंग है, तुम मन के साक्षी हो, तब जीवन में मुक्ति का अनुभव होने लगता है। तुम शरीर नहीं हो।
ये शरीर तो पाँच तत्वों का प्रपंच है, शरीर उसी से बना है, है ना। तो एक छोटी सी बोले, आज एक युवक आया था, बोले बस आप सत्य बताओ मैं तो भूखा रहूँगा। अरे भाई शरीर के कुछ नियम हैं, शरीर को उसके नियम पर चलाना पड़ता है भाई, उसको समय पर खाना खिलाना पड़ता है। लेकिन हर चीज में आप मध्यम मार्ग लेकर चलो। अति भूखा रहता है वो भी, उससे भी योग नहीं कर पाओगे, और अति खा ले तो उससे भी योग नहीं कर पाओगे। मध्यम मार्ग, आज्ञा पालन करो। कोई भी चीज की आप अति करते हो ना तो फिर दिमाग बिगड़ने लगता है। गुरुजी ने ये शब्द प्रयोग किया था। हाँ? कई बार लोग या तो तपस्या के नाम पर इतना कष्ट देते हैं, जैसे कल कह रहे थे लिंग के द्वारा ट्रक खींचना, तपस्या के नाम पर लोग न जाने क्या-क्या करते हैं। या तो लोग इतने जड़ हो जाते हैं कि कोई पुरुषार्थ ही नहीं करते। दोनों एक्सट्रीम्स हैं। कहते मध्यम मार्ग, ना आलसी बनो न शरीर को कष्ट दो, मध्यम मार्ग पे चलते हो तब मोक्ष की प्राप्ति, मुक्ति का अनुभव संभव है। शरीर को दुनिया के नियम पर चलने दो, हाँ? तो मध्यम मार्ग, बस तुम इन सब के साक्षी हो। तो कहने के लिए तो भाई चलो भाई साक्षी हो, ये शब्द सुनने में तो बड़ा आसान लगता है, चलो भाई मैं चैतन्य स्वरूप हूं, है ना। वो सोचने से वो मुक्ति का अनुभव नहीं होता है, उसका अभ्यास करना पड़ता है। जितना साक्षी भाव उदय होगा हमारे भीतर, उतना मुक्ति का अनुभव भी होने लगेगा। लेकिन वो साक्षी भाव कि मैं चैतन्य स्वरूप हूं, चिद रूप हूं, वो अनुभूति कैसे करे? तो कहते कि आप विश्राम करो। अब ये कहना भी आसान है कि विश्राम करो, लेकिन विश्राम कैसे करे? मन तो विश्राम करने ही नहीं देता है। मन कुछ न कुछ चीजों के पीछे दौड़ लगा के ही रहता है, रहता है कि नहीं, है ना। कई बार अच्छे इतने सालों से मैच्योर्ड साधक भी कई बार मन ऐसा दौड़ाता है, साधना के लिए बैठते हैं, मन ना बोलता है, मन अपनी मनमानी कर देता है कई बार। तो मन जो दौड़ाता है, उस मन की दौड़ को कैसे शांत करे? मन को कौन दौड़ाता है, क्या विश्राम नहीं करने देता है? तो गुरुजी कहते इस पर पर्दा हम कल उठाएँगे, आज नहीं। हाँ? तो गुरुजी को सुनेंगे कल वापिस हम। ठीक है, एक छोटा सा भजन गा के समाप्ति करते हैं। दो मिनट पहले आँखें बंद कर लें।
भरपूर गहरी सांस लो। एक बार फिर। अभी सांसों की जो भी सहज गति है इस क्षण में, उसके प्रति सजग हो जाएँ। सांस में उष्णता है या ठंडक है, चेक करो। सांस चंचल है या शांत है, जस्ट नोटिस इट। सांस अंदर और बाहर। सांसों की लंबाई, मात्रा और तापमान को भी महसूस करें। Just notice the length of your breath, volume of your breath and the temperature of your breath. Just be aware of it. Now breathe in once again, फिर एक सांस ले और बाहर।
शंकराय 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 मंगलम। शंकरी मनोहराय शाश्वताय मंगलम। शंकराय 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 मंगलम। शंकरी मनोहराय शाश्वताय मंगलम। गुरुदेव मंगलम सद्गुरुदेव मंगलम। गजाननाय मंगलम षडाननाय मंगलम। शंकराय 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 मंगलम। शंकरी मनोहराय शाश्वताय मंगलम। आनंद मंगलम परमानंद मंगलम। आनंद मंगलम परमानंद मंगलम। सदानंद मंगलम चिदानंद मंगलम। सदानंद मंगलम चिदानंद मंगलम। शंकराय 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 मंगलम। शंकरी मनोहराय शाश्वताय मंगलम। आत्मदेव मंगलम परमात्मदेव मंगलम। आत्मदेव मंगलम परमात्मदेव मंगलम। परमपुरुष मंगलम परात्पराय मंगलम। परमपुरुष मंगलम परात्पराय मंगलम। शंकराय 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 मंगलम। शंकरी मनोहराय शाश्वताय मंगलम। जय गुरुदेव।